नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। बिहार में बारिश को लेकर एक बार फिर से अलर्ट जारी कर दिया गया है। मौसम विभाग ने अगले 24 घंटे के लिए अलर्ट जारी किया है। बता दें कि उत्तर बिहार के Sitamarhi समेत सात जिलों में जैसे कि Madhubani, Supaul, पूर्णिया, Araria Kishanganj और कटिहार में भारी बारिश को लेकर अलर्ट जारी कर दिया गया है। मौसम विभाग ने यह भी कहा है कि उत्तर पश्चिम बिहार के पश्चिमी चंपारण, सिवान, सारण, पूर्वी चंपारण और गोपालगंज में एक से दो स्थानों पर बारिश होने की संभावना जताई गई है। मौसम विभाग के द्वारा जारी अलर्ट में कहा गया है कि Sitamarhi, Madhubani, Muzaffarpur, Darbhanga, Vaishali और Sheohar के अलावा उत्तर पूर्व के Supaul, Araria Kishanganj, Madhepura, Saharsa और Katihar में एक से दो स्थानों पर बारिश का अनुमान लगाया गया है। साथ ही विभाग की तरफ से यह भी कहा गया है कि Patna और दक्षिण पश्चिम के जिलों के अलावा दक्षिण मध्य बिहार में मौसम शुष्क रहेगा। विभाग की माने तो 22 अक्टूबर को दक्षिण मध्य बिहार के Patna, Gaya, Nawada आदि जगहों पर आंशिक रूप से बादल छाए रहेंगे और 23 अक्टूबर के बाद से पूरे बिहार में मौसम शुष्क होने का पूर्वानुमान है। इधर Patna मौसम विज्ञान केंद्र द्वारा जारी बुलेटिन की माने तो उत्तर बिहार के फारबिसगंज में सर्वाधिक बारिश दर्ज की गई है। उत्तरी बिहार के अलावा मध्य बिहार में भी हल्की और छिटपुट बारिश दर्ज की गई है। दक्षिण बिहार के रोहतास, डेहरी, ऑनसोन, कैमूर और औरंगाबाद में भी हल्की बारिश हुई है। बता दें कि प्रदेश में हुई बारिश से किसानों को काफी नुकसान उठाना पड़ा है। बारिश से किसानों की आलू की फसल जहां बर्बाद हुई है तो वहीं धान की फसल को भी नुकसान हुआ है, क्योंकि अब कुछ ही दिनों के बाद धान की कटाई शुरू होगी। ऐसे में अगर खेत गीला होगा या फिर बारिश की वजह से धान की फसल खेत में गिर जाती है तो किसानों के ऊपर दोहरी मार होगी। कृषि से जुड़े जानकार बता रहे हैं कि प्रदेश में आलू की बुआई चालू है। ऐसे में बारिश से आलू के सड़ने या पाला मारने की समस्या हो सकती है। मौसम विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार संख्यात्मक मॉडल और उपग्रहीय तस्वीरों से पता चला है कि एक चक्रवातीय परिसंचरण का क्षेत्र बिहार और इसके आसपास मौजूद है। ऐसे में इन मौसमी कारकों के प्रभाव से उत्तर पूर्व बिहार के अधिकांश जगहों पर और बाकी बिहार के जगहों पर आकाशीय बिजली और मेघ गर्जन के साथ हल्की से मध्यम बारिश का अनुमान लगाया गया है। इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए धन्यवाद।